जय हिंद, जय Bharat and welcome to Def Talks. This is Aadi Achint. बोलते हैं ना यार, सेल्फ गोल की दुनिया में पाकिस्तानियों के आगे कोई नहीं है, लेकिन हमको आज ये एक समझ में आया कि यार पाकिस्तानियों के आगे Maldives वाले हैं, जिनको सेल्फ गोल करने का थोड़ा शौक है। तो आइए जरा देखते हैं Maldives ने किया क्या, क्या उसका रिएक्शन आया and what are they going to face. क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये China का थोड़ा सा आड़ लेने की कोशिश कर रहा है, कितने हद तक ये आड़ ले पाएगा China की, that is something that we will talk about. क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको देखनी है कि China का आर्ट तो ठीक है भाई, China अपने आप को संभाल नहीं पा रहा, आपको क्या संभालेगा, right? So we need to analyse this, we need to look at it very maturely, ठीक है। तो let's look at it very very carefully कि हो क्या रहा है, what is the game. एक लक्षद्वीप का एंगल काफी निकल रहा है, काफी बातें हो रही हैं उसके बारे में, we will talk about that also. And most importantly we will talk about the factor कि भाई यहाँ तो गवर्नमेंट ने कुछ बोला ही नहीं हमारी, ये तो हमसे ही डर गए यार, ट्विटर पे ही लोगों से डर गए, ये क्या हुआ? Is there a method to the madness? ये थोड़ा हमको देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप देखिए जब कनाडा में भी थोड़ी सी जरूरत करी थी बोलने की, कनाडा को चुप कराने का काफी हद तक जो श्रेय गया था वो ट्विटर के लोगों पे गया था, क्योंकि काफी हद तक ट्विटर में सीधा लोगों ने बजाई थी कनाडा की। Same thing is happen today. तो as Bharatiya we need to learn a little lesson. वो लेसन आज रात हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। तो आइए चलते हैं प्रेजेंटेशन में। एज यूजुअल गाइस, सबसे पहले वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं करा, and most importantly spread the word about Def Talks, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Alright, let's get into the presentation. Right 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 okay. How should Bharat handle Maldives? मेरा सबसे बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि देखिए a lot of people say हो गया खत्म ना, the battle is over, the war is not. ठीक है जी, so must understand that ये खत्म नहीं हुआ है, ये एक राउंड खत्म हुआ है, right? The next round will come, you got an upper hand, उसमें कोई टेंशन नहीं है, नेक्स्ट राउंड फिर भी आएगा, so we need to understand that, right? Okay, हुआ क्या, इनका जो मोहम्मद मुइजू है, ठीक है, एंटी इंडिया स्टैंड, उसी पे इलेक्ट हुए थे ये। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। इन्होंने बोला था भाई अपनी मिलिट्री लेके जाओ यहाँ से, हमने निकाला है कि नहीं निकाला वो अलग क्वेश्चन है, we will talk about that. But बोला कि भाई मिलिट्री निकालो यहाँ से। मिलिट्री क्या पचहत्तर सतहत्तर बंदे थे वहां पर, एक जहाज था डॉनियर, दो हेलीकॉप्टर थे, जो हमारा इतना काम नहीं करते थे, but they were doing work for इनके लिए ही, इनको ही इनकी रिलीफ। बाय द वे मैं आप सबको याद कराना चाहूंगा कि जब इसने बोला था उसी दिन पे एक लेडी की 36 ईयर ओल्ड प्रेग्नेंट लेडी की इमरजेंसी हुई थी और हमारे लोगों ने जाके उसको रेस्क्यू करा था, तो वहां पर उसको थोड़ा सा झटका लगा झटका लगा था। कहता है भाई we will review all agreements. उस चक्कर में जो हाइड्रोग्राफिक सर्वे होता है, जो श्रीलंका, मालदीव्स और भारत का एक जो छोटा सा ट्राइलैटरल है, उसमें उसके हिसाब में ये होता है, ये उसने बंद कर दिया। ठीक है, नो प्रॉब्लम, चलेगा। उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग थी, यही ट्राइलैटरल की, कहता मैं नहीं आऊंगा, चलेगा। गया कहां पर? चाइना में कुनमिंग में इंडियन ओशन रीजन की मीटिंग थी, उसके लिए गया वो। अच्छा जी, चलो ठीक है। बेस्ट थिंग इज इसका जो बोलते हैं ना गुरु था, ठीक है, मोहम्मद यामीन, अब्दुल्ला यामीन, अब्दुल्ला यामीन इस टाइम पे जेल पे है, 11 साल की सजा है उसको। क्यों? 1.4 billion dollars money laundering, 1.4 billion money laundering, ठीक है जी। तो वो जेल में है, उससे इसकी अनबन खट्टी होगी, ये गायब हो गया वहां से, उसने अपनी पार्टी लगा के खड़ा हो। So there is is also not in a very very strong position. जिसके साथ ये खड़ा हुआ था वही इसको छोड़ने की बात कर रहा है। कहता भाई मैं चाइना जा रहा हूं। और ये बाय द वे, अब देखो बोलते हैं ना दम दिखाने की, दम दिखाने का प्रयास करते हैं, बट है नहीं, अब क्या करें। चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री से आया स्टेटमेंट कि भाई साहब मोहम्मद मुइजू साहब आ रहे हैं मिलने के लिए शी जिनपिंग को। अच्छा जी ठीक है। मालदीव से कोई कंफर्मेशन आई ना, जीरो, नथिंग। तो इनविटेशन आया शी जिनपिंग से और ये इसने अप्रूव कर लिया, ठीक है। हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री से पूछा गया कि भाई आपका क्या रिएक्शन है, हमने तो बड़ा क्लियरली बोल दिया कि भाई उनका डिसीजन है यार, सॉवरेन कंट्री है, जहां मर्जी जाए वो, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, let them go, it is for them to decide where they go and how they go about their international relations. बड़ा क्लियर स्टेटमेंट है कि भाई साहब वी डोंट इंटरफेयर, हमारे को कोई इसमें वो नहीं है, ठीक है जी। नाउ चक्कर क्या है? चक्कर ये है, Maldives ows China 1.3 billion dollars, ठीक है जी। आईएमएफ का जो रिकॉर्ड है, अब ये ऑन द बुक्स है, पाकिस्तान की तरह जो ऑन द बुक्स है एक, और एक ऑफ द बुक्स भी है। टोटल 20% है पब्लिक डेट का, which is a high number. तो चाइना इसका थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर से इसका पेचकस थोड़ा टाइट कर सकता है, and that can come into a problem for him. इसके डेप्यूटी ने ऑलरेडी जाके, अभी कितने 2 महीने हुए हैं इसको, जाके चाइना के साथ एफटीए साइन कर दिया।
बोलते हैं ना जोश में होश खो दिया। ठीक है जी, आपने एफटीए साइन कर लिया, इसको ये चीज नहीं पता Chinese FTA is not Chinese FTA. Chinese FTA is China आपके सिर पे आके बैठ जाएगा अभी, आपको पैसे खिलाएगा जेब में, ये लोग पांच छह लोग अमीर हो जाएंगे, बाकी सब की पाकिस्तान की तरह हालत हो जाएगी। तो अब पाकिस्तान की हालत हो जाएगी तो ठीक है यार, बढ़िया है, वील हैव अनदर वन। चार तारीख को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, ठीक है, कहते हैं भाई I am pro Maldives, I am not anti anybody, our sovereignty comes first and I will not allow any military to establish any presence here. Thank you, fantastic. चार तारीख को बोल रहा है, मतलब मिलिट्री अभी भी है कि नहीं है? Question we need to ask. इसका मैंने हेडिंग थोड़ा सा फनी लिखा है, pardon me for that. How much is the rate? मतलब श्रीलंका को ने एक स्टेटमेंट डाला कि भाई साहब कोई चाइनीज शिप नहीं आ रही यहाँ पर, एक साल तक मॉरेटोरियम है, भाग जाओ यहाँ से, we are not doing this. Bharat ने श्रीलंका का थोड़ा सा स्क्रूटाइट करा, उन्होंने बोला नहीं जी कोई नहीं, कोई नहीं, कोई कोई शिप नहीं। जैसी वो शिप मना करा, वोंगयोंग थ्री बाय द वे वो शिप का नाम है, ये कहता है जी ले आओ इधर पे, कोई कोई टेंशन नहीं है, आप ले आओ यहाँ पर मालदीव्स में कर लो जो आपको सर्वे करना है। ओके फैंटास्टिक। क्वेश्चन यही है, पैसे कितने गए? चाइनीज का तो गेम बड़ा सिंपल है यार, उससे उससे कुछ चाहिए, जेब में पैसे, खत्म। ब्राइबरी इज नोन, आज जनरल नारायण दोपहर में बता तो रहे थे, bribery is rampant in China, मतलब चाइना का दूसरा नाम ब्राइबरी, ब्राइबरी। <laughs> ये है हमारे जो हमने इनको गिफ्ट किए थे एसेट्स, ठीक है, दो शिप्स हैं, कोस्ट गार्ड टाइप वेसल्स हैं ये, और एक डॉनियर है और दो एएलएच हैं। डॉनियर और एएलएच को उड़ाने के लिए हमारे बंदे आर देयर, प्लस ये शिप की मेंटेनेंस, थोड़ा सा डायरेक्शन, ये वो ऑल दैट इज देयर, हमारा ही है, ठीक है। तो they've got, they don't have an army, navy, air force, ऐसा नहीं है इनके पास। इनके पास एक सेल्फ डिफेंस फोर्स है, सब कुछ ही एक में है, पुलिस वुलिस ये वो सब कुछ एक में घुसा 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 रखा है इन लोगों ने। बट इनका जो पूरा स्ट्रक्चर है वो हमने बनाया है। तो अब हमको बोल रहे हैं जाओ, मजा आएगा देखने में <laughs> how this structure will work forward. Anyways, ये तो इशू है, थोड़ा सा बात करेंगे काउंटर गेम की। Before I get into the real problem, counter game क्या, ये ट्रिगर कहां से हुआ, ठीक है। सबसे पहले मैं बताता हूं ये ट्रिगर कहां से हुआ। Trigger is very important to understand. Modi साहब गए, ठीक है, लक्षद्वीप, वहां उन्होंने डाली फोटोएं। भारत की ट्विटराटी जो है उसने बोला कि साहब ऐसा है यार, ये तो बहुत सुंदर जगह है, सारे लोग मालदीव्स क्यों जाते हो भाई, बंद करो मालदीव जाना, इधर जाएंगे अब से। तो एक नेशनलिस्टिक टाइप स्टेटमेंट है, कोई गलत चीज नहीं है इसके अंदर। तो भारत की ट्विटराटी ऑब्वियसली बड़ी स्ट्रांग है, नंबर्स है हमारे अंदर और नेशनलिज्म है। वो नेशनलिज्म के चक्कर में हम थोड़ा सा वो ट्रेंड हुआ, एंड ऑब्वियसली Maldives वालों ने पढ़ा यार ये क्या हुआ भाई? अब ये हुआ तो उनका रिएक्शन आया। अब रिएक्शन आ सकता था दो तीन तरह से, they could have dealt with in a little mature manner, but निकला क्या? नहीं, ठीक है जी। लक्षद्वीप के बारे में एक मिनट बात करते हैं। देखिए जो चीज, दो तीन चीजें लक्षद्वीप के बारे में जो हमको पता करनी है, स्ट्रेटेजिकली बड़ा इंपॉर्टेंट है। आर्म फोर्सेस तो तीस, तीस, चालीस साल से बोल रही हैं यार आइलैंड टेरिटरीज को डेवलप करो, these are the most important territories, but हमारी जो प्रीवियस एस्टैब्लिशमेंट थी वो सुनने को राजी नहीं थी। अब थोड़ा काम उस जगह पे, उन जगहों पे होना शुरू हो रहा है। Even now in Lakshadweep military presence अभी नहीं है, इतनी नहीं है। We should have more military presence in this area. आप लिसनिंग स्टेशंस डालो, आप ये डालो, वो डालो, whole lot of things can be done here. ठीक है जी। नाउ <clears throat> पीएम साहब ने फाउंडेशन लेकर ही 1150 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स की वहां पर, लेकिन वहां जाने से एक महीना पहले उन्होंने एक डायलॉग मारा था which was keep weddings in India. उस, उसके चक्कर में उन्होंने बोला था कि यार जो गरीब आदमी है वो भी बताएगा अपने बच्चों को कि यार शादी कैसे हुई थी, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, यू नो माँ बाप की शादी कैसे हुई थी। तो मिशन वोकल फॉर लोकल जो प्राइम मिनिस्टर का बड़ा वो पेट सा डायलॉग है, उन्होंने बोला कि भाई ऐसी वेडिंग्स को बाहर लेके जाने की बजाय आप अंदर ही रखो। ये बोला कहाँ इन्होंने? मन की बात में। तो कनेक्शन हुआ वहीं पर ही लोगों ने बोला यार वेडिंग्स Maldives जाती हैं, वेडिंग्स काफी करीब करीब ठक उठाओ इसको जरा इधर डालो। ठीक है जी, fantastic. So this was a very nationalistic sort of a thing. I don't see anything wrong with it. कहीं पे भी, कहीं पे भी किसी भी भारत के पोस्ट ने बॉयकॉट Maldives का उस टाइम तक कुछ नहीं बोला था। We did not have anything against the Maldivians कि भाई वी आर अगेंस्ट यू, हम तुमको डुबाना, ऐसा कुछ नहीं है टिल दिस टाइम। ठीक है, so I am just giving you a background of what happened. Indian hotels company Taj basically दो रिजॉर्ट्स वहां पर ऑलरेडी साइन अप हो गए हैं, ये फरवरी में हुए थे, बड़े-बड़े रिजॉर्ट्स हैं। तो आईसीएचएल वहां पर आ जाएगा तो obviously market goes up. Now I am from the similar industry, so you know market goes up, market goes up मतलब और लोग आएंगे वहां पर, रिजॉर्ट्स बनेंगे, ये बनेगा, वो बनेगा, और 25 चीजें आएंगी, रेडिसन आएगा, ओबरॉयज आएगा, मैरिएट आएगा, बाकी सारे भी घुसेंगे उधर पे। The local economy will start moving up, अपने आप वो चीजें ठीक हो जाती हैं। ये एक अपडेट मैं डाल नहीं पाया प्रेजेंटेशन के अंदर, बट, uh, आज ही गवर्नमेंट ने बोला है ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री को कि साहब देखो फ्लाइट्स, फेरीज, सी प्लेन्स हम क्या कर सकते हैं इस जगह पे टू इंक्रीज कनेक्टिविटी।
Yes, there is a thing कि हमको यहाँ पर एक पास लेके जाना पड़ता है। Now they are working on that, how to kind of figure that out, उस लॉ को कैसे चेंज करें and make it more accessible to people. Fantastic, okay, ठीक है। ये है गूगल ट्रेंड सर्च, ठीक है। This is a very interesting data set. ये होता है ट्रेंड एनालिसिस गूगल का। आप गूगल ट्रेंड्स टाइप करिए, वहां पर you put whatever you want and वो आपको बताता है कितना सर्च पैटर्न्स है भारत में, वर्ल्ड में, सात दिन में, तीस दिन में, whatever this that this that. I do I use this tool quite a bit. And कल से स्पाइक होना शुरू हुआ लक्षद्वीप का। Blue line is for Lakshadweep, वो देखिए आप। एंड Maldives का थोड़ा सा झटका लगा वहां पर। ओके, जो टोटल इनफ्लो है is about 1.5 million people 22-23 में भारत से गए थे वहां पर हॉलिडे मनाने के लिए, ठीक है। सॉरी, टोटल भारत से नहीं, टोटल इनफ्लो जो है 1.5 मिलियन पीपल का है 2022-2023 में। 21 में भारत से 3,17,000 लोग गए थे, ठीक है, तीन लाख सत्रह हजार लोग। That's a lot of people, right? So we need to understand this is 2021 figure. 2022-23 में जब कोविड खत्म हुआ होगा वो उसमें तो और बड़ा होगा ये फिगर, ठीक है। So this is Statista. Statista is very pretty much accurate about this thing. और ये फिगर रिलीज हुआ था 2022 सितंबर में, राइट? ओके, नाउ ये सब देखने के बाद let's see what actually was the reaction from the Maldivians. Meltdown क्या हुआ? जेबी जेपी आपने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा है। This is part of information warfare, इसके बारे में मैं बात करूंगा। ये देखो जी, एक कहता है कि भाई how will how can there, आप कैसे करोगे, रूम्स नहीं है, permanent smell in the rooms will be the biggest downfall. Permanent smell, हाँ कौन है ये? Progressive party of Maldives government का बंदा है। दूसरा ये हसन कुर्सी है, हसन कुर्सी की तो अभी तक कुर्सी ठीक नहीं हुई है, बैठा नहीं है अभी तक, डिजाइन आपके सामने है। मरियम शिनुआ, इसके बारे में तो ये बड़ी फेमस हो रखी है, इसने बोला व्हाट अ क्लाउन, मोदी साहब को बोलती है व्हाट अ क्लाउन। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, फ्रीडम ऑफ स्पीच है ना। कुर्सी की फिर कुर्सी थोड़ी सी झलक गई, कहता है on the left is Kashmir, Kashmir Pakistan, on the right is Maldives, both Kashmir and Lakshadweep have been stolen. और ये Maldives क्या बोल रहा है? ये लक्षद्वीप Maldives बोल रहा है। कहता है we must go to UN, India can not keep stealing. हाय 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 यार, कौन सा तू कितने रेड बुल पी के खड़े हुए थे ये पता नहीं हुआ, मेरे को समझ नहीं आया।
ऐसे एग्जाम्पल्स आपको Maldives से बड़े सारे मिल जाएंगे। And not guys who are ऐरा गैरा, these are guys who have good following. Hasan कुर्सी बेसिकली सबके साथ लड़ चुका है, ठीक है। आप देखिए कितने इसके, just go through his timeline, you will see he is fought with everybody in India. जो इसको कुछ बोलता है उसके साथ लगा हुआ है, टैं टू टैं टू, तो मतलब फोन पे चार्जर लगा के he is been sitting there, ठीक है। So the point is that they got frustrated, right. ये तीन है मेन, जो बोलते हैं ना main, the main issues in the game, ठीक है। तीन है ये, तीन सितारे of Maldives, the three stars of the show. सबसे पहली है ये, कहती हैं, और ये बाय the way ये अभी की फ्रस्ट्रेशन नहीं है इस आंटी को, तो ये तो भैया पैदा ही ऐसे हुई थी। कहती है India is like my fathers and mothers, like cow dung with laddu. Laddu तो मैडम आप खाओगे अभी काउ डंग के, डोंट वरी, पैसे नहीं होने वाले, बट कोई बात नहीं। झंडा आप देख लो अपने आप। I leave it to your interpretation what what that flag is, और उसकी ट्विटर प्रोफाइल में है, I am not saying it, please go to her Twitter profile, आपको दिख जाएगा वही। सी द फ्लैग, ठीक है, please see it very carefully. ये है इनकी थॉट प्रोसेस। ये है दूसरी आंटी, काउ यूरिन, ये मोदी मुर्दाबाद, Narendra Modi was declared terrorist, ये वो ये वो। ओ भाई तू अपने घर में बैठ यार, अपना झाड़ू पोछा कर, ठीक करो अपना काम, अपने देश में जो करना तुमको करो। यहां पर कहां पर, that tells you Pakistani influence, क्योंकि ये जो नैरेटिव दिख रहा है ना आपको, ये पाकिस्तानी नैरेटिव है, ठीक है। सो China ने इनको जो अप्रोच किया है, has it done through Pakistan ISI? Because जो नैरेटिव फेंका गया है हमारी तरफ, it is a typical Pakistani narrative. And by the way, मैंने काफी आईएसआई के बॉट्स को देखा, पुराने ट्वीट्स देखे उनके, वो पहले पाकिस्तानी थे, आज वो मालदीवियंस बन गए। तो भेस भी बदला है लोगों ने, पाकिस्तान का झंडा डिलीट करा, Maldives का झंडा लगाया और लगे हुए वहां पर Maldives का बना के अपने वो क्या नाम है, लोकेशन चेंज करी और शुरू हो गए, ठीक है। So that is also happened. Okay, Ibrahim Faisal, now हमारे में ना यार थोड़े से बिखरे हुए बहरे हुए थोड़े लोग हैं। एक तरफ वहां जाके मोदी साहब जाके आ, प्रमोट कर रहे हैं डोमेस्टिक टूरिज्म, ये खड़े हैं। अब ये क्या बॉलीवुड को बोले, क्या बोले यार, ठीक है, anyways what to say to such people. And मैं दोबारा बता रहा हूं, पाकिस्तानी नैरेटिव, ये फिर से इसकी कुर्सी गिरी थी। कहता है Maldives leader is youngest leader South Asia, UK educated. क्यों भाई, तुम्हारे पास कॉलेज नहीं है? Obviously civil engineer and researcher है, एनालिस्ट, रिसर्चर, किसी को भी चिपका दो। Indian leader fake degree, killed 1044 in Gujarat. दिख रहा है आपको पाकिस्तानी नैरेटिव? एंड लास्टली ट्वीट उसने खत्म करी है of his crimes and atrocities here in this article. Article कहां डाला है? The guardian. यहां पर हमारे कान खड़े हो जाने चाहिए वहीं पर ही, because the lefties, remember Sino Wahhabi leftist alliance, ये चीज कभी नहीं भूलनी है हमको भारत में। When you see stuff like this building up, and मैं आपको दिखाऊंगा आज साइनो वहाबी लेफ्टिस्ट का एक छोटा सा sprinkle, we need to be careful of this, क्योंकि ये एक जगह से नहीं आ रहा, this is coming from multiple areas, right? Some people knew the reality. मैंने ये एक some Maldivians, lot of Maldivians have said sorry sorry ये वो and all that, काफी कुछ लोगों ने बोला है, बट ये एक ट्वीट डाला मैंने, किसी पर्सन, किसी लेडी का है, पता नहीं कौन है ये, कहती है get your shit together, the language, ठीक है। तो <laughs> it is quite funny if you read the tweet and like what the hell are you guys doing, कर क्या रहे हो भाई? हमको मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए वहां जाना है, लोग जूते मारेंगे वहां से पकड़ के हमको। विच इज अ थिंग, अगर आप ट्विटर पे भी, एक्स पे भी सर्च करें, मेडिकल विजिट इंडिया मालदीव्स करके आप जरा सर्च करें, आपको देखेंगे बहुत सारे लोग थोड़े परेशान हो रखे हैं मालदीव में, यार मेरी तो प्री बुकिंग है, मेरे को तो 20 तारीख को भारत पहुंचना है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, अब हम कैसे आएंगे, सेफ्टी होगी हमारी, ये वो। पता है किसी ने पता चल गया मालदीव ने थप्पड़ थप्पड़ मार दिया किसी ने, तो भारत में ऐसे कोई करता नहीं है, बट उनके दिमाग में डर, डर अच्छा है, कोई बात नहीं। We will not do stuff like this, we are not disrespectful people like that, but डर अच्छा है, कोई बात नहीं। फॉर्मर प्रेसिडेंट्स दोनों ने बोला कि भाई साहब what are you doing, this is terrible, but अकल आई नहीं। एग्जैक्टली अनमोल जी मोए मोए हो गया इनका तो आज, but the cost will be high यार। एंड you know, मैं जयपुर डायलॉग्स में मैं और संजय जी काफी हंसते हैं इसके बारे में कि अननोन गनमैन था, फिर अननोन शेफ बन गया, फिर अननोन हॉस्पिटल वाला बन गया, फिर अननोन बॉम्बर बन गया, फिर अननोन, आज अननोन हैकर भी पैदा हो गया।
जैसी भारत के साथ ये चीजें हो रही हैं, आपको याद होगा आ, कतर के साथ, कतर की पूरी गवर्नमेंट की, एयरफोर्स की, नेवी की, डिफेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट सब बंद कर दी थी। इनके साथ भी यही हुआ। अब ये हुआ ऑब्वियसली, अब by the way South Africa में भी यही हुआ था, <laughs> याद है आपको ब्रिक्स समिट के टाइम पे किसी ने कुछ बोला था वहां पर ठाक ठाक कुछ। अभी अननोन हैकर कौन है मुझे नहीं पता, I don't know, but there is somebody doing this and this somebody is damn good. मैं ये बड़ा क्लियरली बोलूंगा, बहुत ही जबरदस्त बंदा है जो भी है, because he hits. शाम को मैं इनकी वेबसाइट एक्सेस करने की सोच रहा था, कहता जी आपको तो ब्लॉक कर रखा है इन लोगों ने, भारत इज नॉट अलाउड। जो चीज साउथ अफ्रीकन ने करी थी, हमारे को वेबसाइट हमारे को एक्सेस नहीं करने दी थी, काफी सारी न्यूज वेबसाइट, एक आर्टिकल टाइप निकला था, इन्होंने भी वही चीज करी है। They block the website for any IP address originating in India. And Maldives cancel करके जरा गूगल सर्च करिए, देखिए, उसके बाद न्यूज टैब पे जाके देखिए, cancel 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 cancel. कई लोग तो बोलते हैं दस हजार रूम नाइट्स गई हैं, दस हजार bookings, ten thousand bookings gone, some four thousand five hundred. I can't confirm this, मैंने तो कहीं से मेरे को निकालना डेटा बड़ा मुश्किल है, but a lot of people are saying. I won't be surprised, I won't be surprised कि इनकी अभी वो फ्लाइट भी कैंसिल कर दें कि भाई जाओ अभी नहीं, थोड़े टाइम तक फ्लाइट बंद है, तुमको आना है तो आप आओ, जहां मर्जी जाना है तुम जाके इधर उधर आओ, कोलंबो जाओ, कोलंबो से इधर आओ, या दुबई जाओ, दुबई से इधर आओ, जो मर्जी करना है करो, डायरेक्ट फ्लाइट नहीं है। आई वोंट बी सरप्राइज्ड अगर ये भी होता है। Let's see. And by the way, Maldives is not a cheap country, it's a bloody expensive place. दो तीन रात का आपको पैकेज दो तीन लाख रुपए से नीचे नहीं आएगा in a decent resort. It's a expensive expensive place. ठीक है, कोई I was reading somewhere bottle of Coke for somebody some 150 bucks or something like that, whole lot of stuff. बहुत महंगी जगह है। अब बोलते ना यार, ऊपर वाला देखता है सब कुछ, एंड जो कर्मा है ना, एक ऐसी गंदी चीज है, वो यहीं पर ही सीधा सीधा हो जाता है, कहीं वापस जान इधर उधर जाने की जरूरत नहीं पड़ती। कर्मा एक्ट्स राइट देयर. ठक, आज आ गया जी अर्थक्वेक, ज्यादा कुछ डैमेज नहीं हुआ, बट पांच फाइव पॉइंट फोर का अर्थक्वेक आ गया, झटका लगा सबको, ये क्या हुआ, कोई डिस्ट्रेस कॉल नहीं आया, कोई कुछ नहीं आया वहां से, एवरीथिंग इज क्वाइट. लेकिन एक चीज इनको याद करनी पड़ेगी, मैं ये किताब का बहुत बड़ी रेफरेंस करता हूं, and trust me this is one of my favourite books. I have read it one and half times, मेरे को उसके बाद पढ़नी है दोबारा। I read want to read it more and more, at least two three times I want to read. It's called The Revenge of Geography by a guy called Robert Kaplan.
Now he will tell you कि भाई ज्योग्राफी प्लेज सबसे बड़ा पार्ट, और ये चीज मैं हमेशा बोलता हूं, Geopolitics समझने के लिए मैप खोलिए, द मैप आपके साथ बात करेगा उसके बाद। तो ये लोग ना थोड़ी ज्योग्राफी भूल सी गए, where are they located, they have kind of forgotten. So I'd like to remind them, please don't forget geography, क्योंकि it will hurt you, right? In any case, reaction आ गया जी, गवर्नमेंट का स्टेटमेंट आ गया जी, नहीं नहीं ऐसा है, freedom of, we are very derogatory remarks have happened, we believe in freedom of expression. <laughs> Freedom of expression in a hundred percent Islamic country, really fantastic. चलो ठीक है, फेंक रहे हैं हम, कैच कर लेते हैं। कहता है we believe in freedom of expression, we understand what has happened is not good, ये वो, सॉरी कहीं नहीं बोला। कहता है do not spread hatred between two countries, Bharat का नाम नहीं लिया और सॉरी कहीं नहीं बोला। We don't accept it, push it back. फिर न्यूज आई कि भाई ये तीनों जो थ्री, तीन मूर्ति है इनकी, थ्री मस्केटियर्स और थ्री मंकीज, इनको जरा साइड कर दिया गया। लेकिन इस इस टाइम के एक मिनिस्टर है हसान जहान जिहान, कहता है ये फेक न्यूज है। अधाधु, ये अधाधु जो अधाधु न्यूज जो भी है, ये Maldives की अपनी वेबसाइट है, ये अपनी वेबसाइट को बोल रहा है तो फेक न्यूज है। बट मैंने try and I have tried to confirm this, ये इनको थैंक यू बोल दिया गया है कि आप जरा साइड हो जाओ। और इतना सब कुछ हो गया है, हमने तो कुछ बोला ही नहीं, हमारी तरफ से तो कुछ स्टेटमेंट ही नहीं है। हमारी एम्बेसी जो थी वहां पर, उसने बोला यार we don't accept this, is unacceptable, आप जो ये लैंग्वेज यूज करो दिस इज नॉट ओके। ना मोदी साहब ने Maldives बोला, ना फॉरेन मिनिस्ट्री जयशंकर जी ने बोला, ना किसी ने बोला, nobody said anything officially out. चलो ठीक है, that's the power of Bharat. Jaishankar ji ने भी बाय द वे, अच्छा हाँ, मैं एक जरा ये यहां पर इस टाइम पे एक चीज बोलना चाहूंगा। आपको याद होगा जनरल रायन और हमने एक बात करी थी, द रिटर्न द जर्नी, जो एक हमारे हमारा एक रास्ता है जो भारत से शुरू हुआ था, हिंदुस्तान गया, हिंदुस्तान से इंडिया बना, आज इंडिया से वापस भारत जा रहा है।
करेक्ट? तो Bharat is this and India was that. India से आप कोई भी टुच्चा पुच्चा आके कुछ भी बोल के निकल जाता था, भारत से करना थोड़ा मुश्किल है। And I am sure the lesson is going. वहां पर एसोसिएशन ऑफ ट्रैवल एजेंट्स की वहां पर फूट पड़ गई, यार क्या हो रहा है, बेवकूफों क्या कर रहे हो। जब कैंसिलेशन आई, लोगों को रिफंड देने शुरू करे, अगले महीने की तनख्वाह कहां से दोगे भाई, how will you give the money? तो ट्रैवल एजेंट एसोसिएशन वहां प्रोटेस्ट कर रहे हो, व्हाट यू डूइंग, क्या कर रहे हो, स्टॉप दिस, स्टॉप दिस। पंद्रह परसेंट ट्रैफिक भारत से आता है, पंद्रह परसेंट एक दिन लगा इनको हिलने के लिए, और अभी तक सिर्फ कैंसिलेशन होनी शुरू हुई हैं एक दिन, twenty four hours is all it took. Reality दूसरी देखिए, मेरे को समझ नहीं आता लोग इतना बड़ा मालदीव मालदीव करते रहते हैं यार। मैं दो तीन चीज बताता हूं। Alcohol is not available there except in resorts inside. अब बाहर you can't be this thing, it's bloody illegal, it's expensive. I don't know why people go there. मेरे को समझ नहीं आ रहा, आज पूरा दिन से मैं इसके बारे में पढ़ रहा हूं एंड I am not realised यार ठीक है, they got nice beaches and stuff like that, भाई वो तो यहाँ पे भी है, मालदीव्स क्या जाना है उधर पे आपको? एंड टू अ कंट्री जहां से पर कैपिटा ज्यादा लोग आईसिस में निकले थे, by the way per capita highest in the world. तो you can imagine the kind of radicalisation, इस जगह पे जो रेडिकलाइजेशन चल रही है उस किस लेवल पे होगी वो आपको, आप अपने आप अंदाजा लगा सकते हैं। So this is not just a headline. आपको याद होगा ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एक योगा का एक माले के अंदर, एक स्टेडियम के अंदर योगा ऑर्गेनाइज हुआ था योगा डे के टाइम पे। वहां पर लोग आके लोगों को मारना शुरू हो गए थे यार। सऊदी अरेबिया में लोग योगा कर रहे थे, कोई टेंशन नहीं है, यहां पर मार रहे थे। और आज मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था किसी का, इंडियन एक्सप्रेस या कहीं पे, हिंदू में ऑब्वियसली, कहता है BJP is nationalism has spoiled things in Maldives. है क्यों? मैं खोल के देखा यार क्या बोल रहा है भाई। कहता है योगा डे मालदीव्स में किया without realising this is a Muslim country. है पूरे अरब कंट्रीज वहां मुस्लिम कंट्रीज हैं, वहां पर टेम्पल्स बन रहे हैं, उधर पे योगा कर रहे हैं, उधर पे गीता प्रिंट होके लोगों को दे रहे हैं वो अरबिक में, और यहां पर ये भाई ऐसे बोलता है। So the mindset is something that you need to understand. The mindset is Pakistani.
राइट? कुर्सी की कुर्सी फिर से नीचे गिर गई। ये बंदा थोड़ा बेचारा ना बावला हो गया। मैं इसको मैं एक ही चीज बोलूंगा यार, छोटी वाली उंगली ले, plug, find the nearest plug point, put it inside, probably a little shock therapy is required. But इस बारी ना कहीं ना कहीं थोड़ी सी सच्चाई अब निकलनी शुरू होगी। शाम का ट्वीट है, लोगों, इतने लोगों ने थप्पड़ थप्पड़ मार दिए, थोड़ी तो अकल आई होगी। कहता है Indians pressured and controlled the previous government, ठीक है, Indians are trying to pressure the current government and he might give in. मतलब इसने मुइजू को भी ट्रेन के नीचे फेंक दिया। अच्छा, इनके पास ट्रेन नहीं है, बस के, बस के नीचे फेंक दिया, ठीक है, फैंटास्टिक। सो you know अंदर ही अंदर कुछ बातें हो रही हैं कि साहब ओहो ये गड़बड़ होगी, ये एक स्टेप आगे ज्यादा ले लिया, let's not, let's pull back. ये ट्वीट उस चीज का एक सैंपल है। दिसंबर 2018 में हमने इनको दिया 1.4 बिलियन डॉलर्स का बजटरी सपोर्ट, ये वो 25 चीजें हमने दी हैं, 1.4 बिलियन डॉलर्स, ठीक है जी। इनके टोटल फॉरेक्स रिजर्व्स कितने पता है आपको? अब कोई पाकिस्तानी देख रहा होगा स्ट्रीम में, बेचारा वो गिर जाएगा यार, माफ करना आपके लिए नहीं है ये, ये छोटा सा कंट्री है Maldives, ये आपके कराची जितना है, बट उसके पास फॉरेन रिजर्व्स हैं 724 मिलियन डॉलर के। 2014 से 2023 के बीच में एवरेज था ये। इसको हमने 1.14 बिलियन डॉलर, 1.4 बिलियन डॉलर दिए थे, डबल। अब मैं आप सबसे पूछता हूं यार, आप सबसे पूछता हूं, आप मुझे बताओ वापस मांगे? दे दे यार वापस, आधा Maldives बेचना पड़ेगा इसको वहीं पर ही। तो प्रॉब्लम is यार, जितने चादर होती है ना उतनी टांगे फैलानी चाहिए, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाती है। और इनके अंदर अगर पाकिस्तानियों से की जैसी अक्ल है तो ये कभी सीखेंगे नहीं। But I think this is the right time for Bharat to play a game, जो मैं लास्ट स्लाइड पे बताऊंगा, सो प्लीज स्टे ट्यून्ड। ये थोड़ा, अब मैं आपको पता ही है मैं हूं तो थोड़े कपड़े तो फाड़ूंगा इन लोगों के मैं, कोई बात नहीं। This is called the trash island, ठीक है, थीलाफूशी करके इसका नाम है। यहां पर Maldives के पास कोई जगह नहीं है कचरा फेंकने के लिए, तो उन्होंने एक आइलैंड लिया, वहां पर कचरा फेंकते हैं, उसको आग लगा देते हैं, प्लास्टिक को।
They burn plastic. और बड़ी जरा एनवायरनमेंट की बात करते हैं ये। And this is not a problem from now, this is a problem from 30 years. ये आइलैंड ने 30 साल से कचरा फेंक रहे हैं लोग। They have not done anything about it. So very developed, I must say, very clean, बड़ा साफ सुथरी जगह है। 2019 की फोटोग्राफ है ये, 2019, ठीक है जी। एंड माले देख लीजिए और वो ट्रैश आइलैंड देख लीजिए। भाई साहब बिल्डिंग के ऊपर खड़े होके देख लो, धुआं आपको दिख जाएगा। लेकिन अब क्या करें ना, it's a beautiful serene destination which which is so nice, it's so pretty, it's so beautiful, है ना? Blue waters, white sand, just some kachra burning on the side, that's all. 30 साल से जैसे मैं बोल रहा हूँ कुछ फेंका नहीं है। गाड़ियां देख लीजिए, इसको थोड़ा ध्यान से देखिए फोटो को, गाड़ी दिख जाएगी, बस दिख जाएगी कोई 1950s की। 30 साल हो गए कुछ फेंका नहीं है। कोको कोला का फ्रिज खराब हो गया, कोको कोला का फ्रिज फेंक दिया, बस खत्म कहानी। Out of sight out of mind है इनका। अब ये देखने के बाद मैंने बोला यार ये तो इनकी हालत है, लेट मी जरा चेक इनके सुएज सिस्टम का क्या सीन है। How, how far back did they make their sewage system? Guys, would you believe it? 1986. And हमने बना के दिया इनको। इनका पानी का सिस्टम हमने बना के दिया, इनका सुएज का सिस्टम हमने बना के दिया, इनकी डिफेंस फोर्स का सिस्टम हमने बना के दिया, इनका अर्ली वार्निंग सिस्टम हमने बना के दिया, और आज आंखें दिखाते हैं। चलो कोई बात नहीं, दिखा लो यार, बच्चा बड़ा हो जाता है कभी कभार, ठीक है, it's all right, it's all right, don't be pressurised. 2023 में ट्रेजरी ने भी बोल दिया कि साहब ये जरा ना आइसिस शाइसिस काफी घूम रहे हैं यहाँ पर, जरा थोड़ा साइड में हो। अब यहाँ पर एक चीज मार्क करिएगा, ट्रेजरी, ये ट्रेजरी को निकाल के जरा पिन लगा के दीवार में लगा लीजिए, क्योंकि जहां पर भी ये यूएस का बैक एंड एस्टेब्लिशमेंट आती है ना, वहां पर कुछ गेम होती है। Now I will enter that game area. 4 तारीख को एंटनी ब्लिंकन का बात हुई इनके फॉरेन मिनिस्टर से। नाउ एंटनी ब्लिंकन कौन है? State department. स्टेट डिपार्टमेंट कौन है? गंदा घटिया पुराना deep state. This is clear to all of us, right? क्या बात हुई यार 4 तारीख को?
मैं ये बोल रहा हूं क्योंकि आज तक तो till about 10-15 years ago US के पास एम्बेसी नहीं थी यहां पर। एम्बेसी तो हमारे थ्रू बनवाई है इन्होंने। इतनी क्या इंपॉर्टेंट बात है जो Blinken Maldives, we have to look at these things, क्योंकि देखिए ये चौबीस का जो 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 साल है, कोई भी ऐसी चीज हो उसको डाउट करना जरूरी है। कुछ करिए मत, डाउट करके दिमाग में डाल लीजिए ताकि कहीं ना कहीं आगे कहीं पे कुछ डॉट कनेक्टिंग हो तो you'll be able to come to know, आहा ये है पंगा। और लेफ्टीज भी कूद जाते हैं। ये लेफ्टी भाई साहब पता है कौन है आपको? कोई गेस करेगा कौन है ये? मैं वेट करता हूं आपके रिस्पॉन्सेज की, गेस करिए ये कौन है, who is this guy, इसका बैकग्राउंड क्या है, ये किस चीज में इन्वॉल्व था थोड़े टाइम पहले तक और इसने अभी कैसे सडनली बोलते हैं ना दल बदलू गिरी करी है। बताइए जरा कौन है ये, what is his speciality, इसने क्या किया था थोड़े टाइम पहले, which is where I tell you Sino leftist Wahhabi. वहीं पर ही मैं ये स्लाइड से आपको प्रूव प्रूव करूंगा। Maitri E gets the prize. OCCRP, OCCRP पता है कौन है? जो अडानी पे अटैक नंबर टू आया था ना, वो इसका है। बंदा कहां से है? Adani attack number two connected to Georgy boy. अब आपको पता चल रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूं, Sino Wahhabi leftist, nothing is without that sir. Final slides, thoughts end में। China तो गया, अब बोलते हैं हमारे जो बड़े स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट हैं, काफी सारे डिप्लोमेट्स, काफी मैं सुन रहा था आज, कई डिप्लोमेट्स बोलते हो you know in history all Maldivian presidents आते थे यहाँ पर, we used to always get them here, इस बारी नहीं आया, it is a big thing. All of them have forgotten to say only one thing कि साहब ऐसा है, हमने तो इनवाइट ही नहीं भेजा, आएगा कहां से? ये डिप्लोमेट्स ना बहुत कुछ बोल जाते हैं, but they don't check the ground reality. We haven't even sent an invite to him, आएगा कहां से? What our game is, you want us to cut, cut, go do what you want to, get lost. जा टर्की जाना है जा, नो प्रॉब्लम, China जाना है जा, चलेगा।
That's perfectly all right. So we've not even sent an invite. So why the heartburn in the diplomatic community? मेरे को नहीं पता। मेरे हिसाब से एट द मोमेंट, एंड एक कॉशनरी टोन है यहां पर, हमारे ट्रूप्स अभी भी वहां पर ही हैं। We have not left Maldives at the moment, right? हमारी तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आया, and that is I think the most mature thing Bharat has done. We should let the game play out, क्योंकि इसके अंदर और भी प्लेयर्स हैं। Let's not get focused on to Maldives, इसके अंदर और भी प्लेयर्स हैं। Let that game come out, फिर जरा हम इधर उधर कुछ कर सकते हैं। हाँ जी, अब हमको पता है गेम क्या है, then let's play, right? Because I see some more stuff coming out, क्योंकि ये वाबी, ये जो जादी हैं, ये अपने आप काम नहीं करते। क्या इधर उधर कोई नैरेटिव चेपने की कोशिश करेंगे, let's see, we'll have to find out. क्योंकि वो कुर्सी जो बोल रहा था, वो कुर्सी इतना, उसकी कुर्सी क्यों गिर रही थी बार बार, पता नहीं, वील हैव टू सी। कई लोग बड़े ऐसे लगते हैं कि यार बोल के बकवास करके निकल रहा है, but some people, OCCRP for example, have a huge agenda behind them. So we need to never brush things off. जो शुरू में मैंने बोला था कि साहब ऐसा है, we have won the battle, not the war, the war is still on. And दूसरी चीज यार, हम ना बहुत ज्यादा उतावले हो जाते हैं, we want to win everything. In terms of, must understand one thing, in foreign policy nothing is black and white, it's always a shade of grey, it's always a shade of grey. कहीं ना कहीं something will be grey, ये वो। So previously there was also a pro China एक प्रेसिडेंट आया था, उस टाइम पे भी कुछ नहीं हुआ, ये भी आया है, कुछ नहीं होगा, don't worry about it. Because Maldives can not, जैसे मैंने चीज बोली थी, they can not forget geography यार। आप जिस जगह पे बैठे हैं उसको आप भूल नहीं सकते कि साहब आप, मैं तो अभी अपना आइलैंड उठा रहा हूँ, पैक करके मैं लेके जा रहा हूँ, अगर लेके जा रहा है तो जा यार, साउथ चाइना सी में जाके बैठ जाओ, वहां पर आप चाइना के साथ बैठो, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। But he can't do that. When you can't do that, then don't do stuff like this. Okay ji, now one thing that we also need to understand, लोग बोलते हैं यार हमारा ना ये वो सब कुछ खराब है, ये खराब है, वो खराब है। देखो यार ऐसा है, श्रीलंका आपने फ्लिप करा, नेपाल आप फ्लिप कर रहे हो, Bhutan you are able to handle, Myanmar you are able to handle, Bangladesh में आज हमने दोपहर में बात करी, इलेक्शंस हो रहे हैं, आपका हाथ है इस टाइम पे शेख हसीना के ऊपर। सो वी नॉट बैड, हम लोग बोलते नहीं है, that's the thing, that's where people like me come who try and join the dots.
Right? That's the thing. So सबसे बड़ी चीज है पेशेंस। आज हमने लड़ लिया Maldives से, हमने अच्छे से उनकी धुनकाई कर दी, अब छोड़ दो उनको, प्लीज let them be, क्योंकि अकल अपने आप आनी चाहिए, नहीं तो नहीं आएगी। अगर आप रोज ठोकोगे उनको वो फिर नहीं आएगी। Let them be. ये पाकिस्तान, now we have to see whether Pakistani खून ज्यादा है तो फिर ये कभी नहीं सीखेंगे, फिर तो मारो उनको, रोज मारो। But if they are starting to learn, अगर आपको आवाजें चेंज होती हुई दिखती हैं वहां से, then we need to just थोड़ा सा ease off, because we want them to change. उसके लिए पीपल कांटेक्ट रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोई मेडिकल वीजा कैंसिल करने की जरूरत नहीं है, कोई कुछ नहीं है। बट देखिए अब कहीं ना कहीं कुछ तो गेम खेलना है ना, तो उनकी जरा सिक्योरिटी चेक्स बढ़ा दो आप। भाई साहब अपना जरा बैंक अकाउंट स्टेटमेंट दो, ये पैसे कहां से आए, ये क्या है, आप करते क्या हो, ये क्या है, वो क्या है, ये क्या है, वो क्या है। Start doing all that, so you are able to remove the कचरा आउट एंड थोड़ा सा you know pressure बढ़ता है उससे। मोस्ट इंपॉर्टेंटली इंफॉर्मेशन वॉरफेयर, वहां के लोगों को भारत के दोस्त होने का एक जो बेनिफिट है वो पता होना चाहिए। They should know that भाई अगर आप भारत के साथ रहते हो ये ये आपको बेनिफिट है, अगर आप नहीं रहते तो फिर देखो क्या होता है आपके साथ। दैट उसको बड़ा केयरफुली डिजाइन करके इंफॉर्मेशन वॉरफेयर का एक पैकेज बना के क्वाइटली अंदर होना चाहिए। उनकी मीडिया के अंदर आर्टिकल्स लिखने शुरू कर दो, यूट्यूब वीडियोस बनाओ कि देखो साहब क्या कर रहे हो, because we want them to change and we need to see क्या ये चेंज करेंगे कि नहीं करेंगे। That is the key. Population अगर आपकी चेंज करेगी फिर ये गवर्नमेंट वाले कुछ नहीं कर सकते। वो कितना टाइम खींचोगे यार, उसके बाद लात मारेगी जनता भी। अगर ये पाकिस्तानी वाले खून है जैसे मैंने पहले बोला, तो फिर ये बदलेंगे नहीं, नहीं बदलेंगे तो फिर ठोको फिर पकड़ के, कोई टेंशन नहीं है, right? And lastly, how long will this man last in office? Let's see. Information warfare critical, कोई हाथ नहीं उठाना आवाज से। आज जैसे ट्विटर आरटी ने इनकी गेम खेल दी है, that's all we need to do. And Mr. Muizzu, a message from Def Talks to all of you. He said, India out. India is out. So are you, sir. You're going to be out pretty bad.
So thank you so much guys for watching. आज थोड़ा फन वाला था, I didn't want to make it very serious, तो थोड़ी मस्ती वस्ती कर ली। Sorry if you guys have got offended in any way, I am not wanting to make fun out of it, but just wanted to have a little lighter conversation. Sunday शाम है यार, तो अच्छे से आराम से थोड़ी सी बात कर लेते हैं, right? So please like this video. We had, my God, 4200 people watching. Thank you so much. That's pretty high. I think मैंने बीच में, I think we would have gone up down, I don't know कितना हो गया, but in any case like this video यार, सब्सक्राइब। अभी एक लाख एक बारह सौ लाइक्स है हमारे पास। I am sure we can take take that up. And please like the video, subscribe to the channel. अगर आप मेरी तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, you can use the QR code on the screen, या फिर आप PayPal यूज कर सकते हैं फॉर those of you आप जो देश से बाहर रह रहे हैं। And most importantly spread the word about Def Talks. आप लोग सुपर स्टिकर्स और सुपर चैट्स भी भेज के मेरी तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। So let's see. Okay, JBJP सबसे पहले मेलोनी को क्या हो गया, मोदी बीच पे गए, वो भी गई, वो फेक है वो यार। हमारे भी ना काफी हैं वो, this is called information warfare, propaganda, create situations, create narratives, but ये थोड़ा वीक था। एक और था आज, एक किसी ने ट्वीट डाला हुआ था, मैंने ट्विटर टाइमलाइन पे है, कहता है मुइजू माफी मांग रहा है। ऐसा कुछ नहीं हुआ, कोई माफी शाफी नहीं मानी गई, ठीक है, ऐसा नथिंग हैपेंड। तो हम लोग भी now this, you know, this kind of thing this little childish, ये थोड़ा सा बैकलैश हो सकता है इसका। Info warfare needs to be a little, you know, थोड़ा सा nicely better, better done. Bala, welcome back as a member, thank you so much, and Jai Bharat. Thought provocator, thank you so much. भाले को लग जाएंगे ताले, <laughs> माले को लग जाएंगे ताले। अच्छा, मैं को भाले, मैं बोला ओके लेट्स सी आप लोग क्या बोलते हो। इतने सारे क्वेश्चंस, इतने सारे सवाल, इतने सारे जवाब, इतने सारे थॉट्स आपके भी। ओके लेट्स सी। सबसे पहला, Lakshadweep is an area, so what's wrong with Indian PM promoting Indian tourism? इसमें भी नहीं लगता है कुछ बुरा मानने वाली चीज है, और फिर भी लग रहा है कोई तो लगा रहा है बुरा। We don't care. Yeah absolutely, we don't, why should we care यार। अब आपको करना है करो, नहीं करना तो। Aadi bhai, we must immediately stop all treatment given to Maldives patient in Cochin government. We need to uh, show them the reality that in the near future there will be no Maldives at all. Hashtag Lakshadweep. आपका पार्ट टू का जो स्टेटमेंट है, I agree with it. Part one, I don't think so. आपको जैसे मैंने समझाया इनको, you have to try and see if they will change. Okay, let's see.
Salil says, in order to press their masters, they might have passed these statements without thinking about the future. That is a Pakistani mindset. You're absolutely right. Shot मार दिया उसके देखा नहीं किधर की ball. I think they figured out that was a move by Modi and they couldn't handle the truth. I think they were they are immature, you know. थोड़ा रिलैक्स. ये ना बहुत गर्म हो जाते हैं। जैसे ये चीज मैं आज सुबह कवर कर सकता था क्योंकि कल रात से शुरू हो रहा है। But then I said यार सुबह करूंगा, it will be a half hearted, कुछ निकलेगा नहीं उसके अंदर से बाहर, there won't be a response. But when I do it in the evening, the entire story kind of flipped around, सब कुछ चेंज हो गया, and I could give you a complete picture. So geopolitics always evolves slowly. थोड़ा सा कभी कभार पेशेंस रखना चाहिए हमको। Okay, um, Maldives need to think about 2050 climate change consequences when sea levels rise. If they're affected, where will their citizens go? True. They themselves are saying we are being eaten by the Indian Ocean. We are being eaten alive by the Indian Ocean. ये इनका अपना डायलॉग है। This was a planned, deliberate international insult of PM and Bharat. I'm sure we had the blessings of Chinese supporting president, Sino Wahhabi leftist. My formula fits in everywhere, यार. आप लोगों को मैं कितना सब कुछ दिखा चुका हूँ. And I've been talking about this Sino Wahhabi leftist for छह सात महीने से बोल रहा हूँ मैं ये चीज. It fits like a bloody sock everywhere. Bharat में कोई भी नैरेटिव कहीं पे भी आता है, एंड अभी मैं एक और एक्सपोज करूंगा जैसे खोटेस्तानियों का चाइनीज के साथ क्या कनेक्शन है। Next couple of days I will do that as well. You will realize they are everywhere. Okay, let's see. India must make the islands best of all, because when you see other countries' islands, they will be commercially successful. We also do that. Absolutely correct. But मेरे हिसाब से सबसे पहले एज सिटीजन्स मैं सबको एक चीज रिक्वेस्ट करूंगा, थोड़ा सा टाइम निकाल के गूगल मैप्स खोलिए, लक्षद्वीप को मैप देखिए प्लीज। उसके बाद गो नॉर्थ टुवर्ड्स गुजरात, आपको ये जान के हैरानी हो जाएगी कितने सारे आइलैंड्स हैं वहां पर। Look at your island territories. Let's know our island territories first. It is very important. आज हम लक्षद्वीप लक्षद्वीप कर रहे हैं, let's know about it. Goa के ऑफशोर में, कर्नाटका के ऑफशोर में कितने सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं, and such pristine places, untouched. Let's please, my my request, अभी ये आइलैंड्स की बात हो रही है, my sincere request, please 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 इसको खोल के देखिए, read the map, right? Let's stick on towards Lakshadweep side, Andamans को भी देखेंगे एक दिन, but let's stick on on towards the west. आप गुजरात से नीचे लक्षद्वीप तक प्लीज सारे आइलैंड्स वहां पर देखिए, you will be astonished कितने सारे आइलैंड्स हैं हमारे पास, राइट?
Okay, let's see what else. Maldives doesn't understand whatever the anti-India endeavors are totally futile. The geography doesn't support them. Absolutely. I always say this. Bhati from the south, Adiana, um, it is not started now. All three ministers supporting ISIS. Even the opposition people don't have to be in the minister. They got the huge dollars to destabilize the Indian Ocean. Who's behind? Who else? Yeah, same three. Paimon Panics, thank you so much. First time I'm watching you and I'm enjoying it. Thank you so much. Please stay tuned and I hope you've subscribed. Dana Pani band kar do. Government needs to issue an advisory to all Indian tourists. Travel at your own risk. Dana Pani, I don't agree, but tra- travel advisory 100%. उनको जो आप आपसे खरीदना है खरीदना तो यार क्या प्रॉब्लम है? Kunal, I fail to understand why some nations try to take on Bharat on social media. They do not know we are nearly 1 billion strong. Of course, they'll get smacked left and right. Chinese use Weibo. Even the Chinese aren't that strong. ठीक है, मैं आपको ये चीज बता दूं, जब कनाडा का हुआ था ना, you won't believe Western observers बोल रहे थे the kind of information warfare that India is able to do is not what the Chinese and the Russians put together can do. ठीक है, इतनी हालत खराब हो गई थी and that tweet is saved with me. Someday I'll show you guys. Gargoyle, thank you so much for your contribution. When you say Wahhabi, who exactly are you referring? The jihadist, Islamist, extreme radicals. Those are the guys that I'm referring to. It's a tagline, right? So there's, you know, that tagline will have a lot of things underneath it. It's just not Sino-Wahhabi leftist as the name suggests. I, I probably, I'll, I'll make, I'll let me plan a talk on this where, where I'll be able to explain to you guys what I'm, what I actually mean by it. Majority of Maldivians have voted for India Out campaign. That says better that Bharat stays away from Maldives altogether. They don't want us. We will take our money elsewhere. Fantastic. Okay, big nations pay harboring neighboring small countries थूकते ही हैं, very natural. Russians के against before the war, Romanian, Bulgarian, pathetic idiots कुछ भी उल्टा सीधा बोलते रहते हैं. Yeah, that's how they, they try and create some leverage. आप leverage करो, उसमें कोई problem नहीं है, but when you do stuff like this, you don't abuse a prime minister type, Modi type person, यार. People love him. I mean, लोग यार, people love the guy. आप उसको अभी ये ऐसी चीजें बोलोगे तो लोग खाएंगे आपको पकड़ के. इतनी तो बेसिक अकल होनी चाहिए आपको. And that's something वो तो हमारी ऑपोजिशन को नहीं समझ में आया तो इनको क्या आएगा? Don't worry about Maldives, they always be ungrateful. They will not smell money anymore. <laughs> Aadi is going to open a resort in all Bharat Islands. We need your support. I, Aadi is not going to open. Aadi doesn't have that kind of money. <laughs> Okay. Um. Okay. Let's see. Let's see what else. What else? What else? Mohammad Muizzu wants Modi to win. It, so he's giving such a statement. Is this is the truth? <laughs> I take that from you, Rajesh ji. Vikram ji, you say place restrictions on food supply to them. They'll have to buy everything to Singapore or Dubai, just like Pakistan. Inflation will destroy them. One step at a time. देखिए escalation ladder बड़ी interesting सी चीज है. We take it up one step, one notch at a time. आप एकदम से ऊपर लेके जाओगे उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं रहेगा for an invasion. Let's take it one notch at a time, slowly, slowly. Audrey Trushke, really nice name, man. Lady, man, I mean, uh, whoever you are, thank you so much for your contribution. Problem is Indians litter their own country. Okay, fantastic. Yes, we do. We are working on it. I don't have any, I'm not going to give you any this thing. We have problems about it, but we recognize that problem and we'll work on it. And I say this all the time, guys, let's keep our country clean. Shubham ji, thank you so much. Cancel my visit, 3 lakh package going to Vietnam. Enjoy your trip. That's the response you get. Rakesh ji, thank you so much. Welcome as a member. Sachin Singh ji, thank you so much. I've been watching your channel for the last few months. Love your insights on different geopolitical issues. Thank you, ji. Uh, Rohan Bhandari Saab, thank you so much. You said India is in talk with Honda Jet for jet engines, tech, but Mitsubishi has capacity of high thrust jet. Honda does not. I there's, there's nothing formal here. Thank you for the information. There's nothing formal. I've got through some grapevine that there are talks with Japan. Uh, if the, I mean, I I'd, I'd dig into it a little further and probably we could, you know, talk about it in the next show sometime. But yeah, I I've read somewhere that Honda doesn't. That's correct. I don't know what's happening. I mean, these are things obviously not in the public domain. Okay, let's see. और क्या क्या है? और क्या है? Hmm. Aadi bro, these Twitter accounts just doing this to earn ad revenue. Most of them just fight against India to get all the attention and reach. It's the same as Pakistani YouTubers.
Okay, Partha, if Andaman and Nicobar Islands is also revamped for tourism, it will hamper the security because we know about Headley and his role in 2611. There are ways of doing both things together. I'm sure abhi Bharat has got decent amount of capacity to do stuff like this. So कुछ ना कुछ हम अपने आप कर लेंगे. Okay, let's see. Um, some countries hit way too much above their weight when this episode, uh, this Poodle Island nation could go below water in 2 to 3 decades. That's the sad reality here. But sometimes these countries try and do this to get some leverage out of you. It's a negotiating ploy as well. Nepal जब भी ये करता है उसको आपसे कुछ चाहिए होता है, तो जब वो थोड़ा सा वो ये वो करेगा, आप जाके पूछो क्या चाहिए तेरे को, he'll tell you ये चाहिए, and then you kind of figure it out and they shut up after that. So that's how it is. Hey, Mr. Gamer, thank you so much. I have a theory. This was Indian diplomatic trap. They jumped. I don't know if Modi Saab meant it as a trap, what, but it was a pretty brilliant move. I mean, brilliant, brilliant. 100 steps on a beach and he, <laughs> look what he did there. 100 step beach पे चले हैं वो, चार फोटोएं डाली और <laughs> it's, you know, that's the whole thing. देखिए ये, ये पावर है. This is a power of the leader of the country, जिसको इतने लोग फॉलो करते हैं, एंड उसको बोलने की जरूरत नहीं पड़ी, लोगों को अपने आप समझ में आ गया चाहिए क्या था, what was needed. That is the connect between a leader and his people. Now ये अगर मोदी साहब हैं या जो मर्जी हो, this particular connect अगर किसी भी लीडर का किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी कंपनी के साथ होगा, that company will do fantastically well. So Modi Saab knows how to do this stuff and he's, I, I mean, fantastic. Okay, let's see. Mm. Okay, please, uh, yeah, request everybody, please hashtag ask so that I can track your questions. Do you think the next phase will be attacks on Indians in Maldives? Need to know your thoughts. No, sir, I don't think so. They'll be stupid if they do stuff like that. Having said that, one odd incident, I won't be very surprised. But trust you me, एक ऐसा कुछ हो गया, फिर डंडा निकलेगा. Then there will be a problem for them. So I guess right now they will pull back all these hardliners and say, तुम चुपचाप साइड में बैठ जाओ, don't do anything. That should be the case. And right now you will also see their prices dropping.
Okay, let's see. Mm, okay, Ram Mandir ceremony will be. Yeah, I heard it's in uh, Times Square में कर रहे हैं ना, न्यूयॉर्क में. I've heard that. Okay, let's see. Else, what else? Abhishek ji, deep state is getting desperate. They know what's going to happen in 2024 elections in India. Yeah, they do. And I am happy that they're desperate. But एक चीज देखिए, आज जो दोपहर में जनरल नारायण और हम बात कर रहे थे, डीप स्टेट का भी गेम है, जो कल भी बात करी हमने। It's a very interesting game which is being played, and ये बड़ा डेंजरस टाइम रहेगा till April May. After that things will start calming down. Hey, we reached 4,500 people today. Yeah? I didn't notice. Really? Damn, that's highest. Batraji, you picked it up. Record broken. Absolutely. That's the highest, yeah. Thank you so much. Okay. Vijay Sharma ji, you say flabbergasted by the exuberance of your verbosity, Aadi. I hope in a good way, sir. <laughs> I was just having fun today, honestly. In a nice mood, so thought may keep it a little light. Zest, thank you so much for your compliment here. Really touched. Man, sarcastic 4. You're chill, bro. Okay. Uh, Batra ji, you say Arzu ने एक और भांड मारा है। She says Hollywood can bring Pakistan India closer. कौन सी दुनिया में रहती है? अब वो फखर यूसुफज़ई के साथ रहती है ना, उसके हस्बैंड है वो। काफी लोगों को नहीं पता होगा। Anyways, I have said this. तो दोनों बैठ के हस्बैंड वाइफ इंफॉर्मेशन वॉरफेयर करते हैं और सबसे बेस्ट चीज है दोनों बातें भी करते हैं, इंटरव्यू भी लेते हैं एक दूसरे का। तो <laughs> how does that work, I don't know. Yash, uh, is this event, it was it a kind of info war against India? They tried it, but they got smacked on their face. You're absolutely correct. Okay, JBJP, thank you so much. Aadi, did you hear before Patiala with Patiala Wali? I'm not sure what I, I get your context, buddy. If you can just help me <laughs> explain that. Thank you so much, Harsh, for your contribution. Fun session, Aadi bhai. Thank you. Do you think Bharat's embassy in Maldives jumped the gun in reacting? No, they didn't. They just said, boss, this is unacceptable. That's it. Simple statement. They could have let this play out and made Bharatiya public go even more <laughs> against Maldives. No, no, no. I, I don't think that's needed. That's, that's what I'm saying. Let's, we've hit them. They've taken a hit.
Now, if you want to go for the kill, that's a different thing. But यार, let's see whether they behave. If they behave, it's fine. If not, Pakistan, Maldives, same category and लगाओ फिर कोई टेंशन नहीं है. Proud Indian, uh, if USA is plays the, playing these games for years, can't Bharat learn from his past tricks of the USA and use to ensure that we have proper counter? How can we make USA's backyard unstable? They're going to make their own backyard unstable. वो जिस तरह से कर रहे हैं, they will do that. But yeah, your point is absolutely correct. कहीं ना कहीं हम भी सीख रहे हैं how to counter these narratives as public, as just citizens of this country. आपने देखा ही होगा मेरे प्रोग्राम्स में हम लोग नैरेटिव्स की काफी बातें करते हैं and we try and make join the pieces together and see what comes out of it. So yeah, as public we are doing it. I feel there is a more conceited effort that needs to be done from the government. ये इस गवर्नमेंट के साथ मेरा एक थोड़ा वो है कि साहब थोड़ा कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग करिए अपना, you know, थोड़ा सा you should be able to, if not officially, unofficially create a channel. कहीं ना कहीं से ये थोड़े से नैरेटिव्स निकालने शुरू करिए. Information warfare is very very important. You can win the wars. आप देख लीजिए आज जो हुआ है, you won it because of the factor of aggressive information warfare. And what I'm doing is again that I'm doing an explainer plus creating a trend with 4,500 people watching. वो एक ट्रेंड बनता है, एक कॉन्वर्सेशन स्टार्ट होती है जिससे वहां पर उनको और ठंग लगेगा। आपको याद होगा मेरा और ताइवान के साथ जो मेरे साथ चक्का हुआ था, that was exactly that. I mean, I I I said what I had to, उनको वहां पर बुरा लगा and that created a little bit of an incident. So yeah, it's it's you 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 need to do that. It's very very effective. Will you accept a change of stance in Maldives after their tourism was hit hard by lack of Indian tourists? If it's a genuine stance, yeah, why not? But for that, he'll have to change his a lot of the thought process. काफी वहां पर re-education, ये वो सब कुछ करना पड़ेगा उनको. Okay, Lakshmi जी कौन है यार आपका? You know, if I miss one or two of your comments, please. There's so many comments and I'm sitting alone. And unlike a lot of other shows, I take maximum amount of comments when I'm especially जब मैं सोलो होता हूँ, कोई मिस मिस हो जाए यार, apologize. It's not that because I want to ignore anybody or anything like that. I have मेरा ऐसा कोई वो नहीं है किसी के अगेंस्ट में. So if I, Lakshmi ji, if I see your comment, I will be sure to kind of pick it up. Ritvik Shetty is Maldives national security expert in Indian. What is he doing there? A lot of that, as I said, काफी चीजें, uh, you know, काफी चीजें um, हम लोग ही करते हैं वहां पर तो.
Why don't India occupy Maldives? यार हर चीज को नहीं चाहिए भाई. Let's let's नहीं चाहिए हमको Maldives, रखो अपने पास. It'll be a bad investment here. Jack Sparrow, seen you after a while. Uh, I've been noticing positive tweets about China and derogatory tweets. Sure, there's a CCP backhand, but this is creating negative vibes amongst people. It does. That's what information warfare is all about. We need to, one, understand how it works, and two, not fall for the trap. Okay. Proud Indian uh, playing these games for years, but Bharat can learn from his past tricks of USA. Sorry, I am repeating this question. Okay. Let's see. Mm. Man, guys, just put the question once, yeah, you know. Um, what is the issue being left leaning? I have no issues. I don't think even right-wing parties in India are that right-wing. Raju, I don't know where you're coming from, but uh, I have no problems. You be left, right, center, top, down, I don't care. My problem is when you start interfering in my business, then I have a challenge, right? You can keep your Marxism wherever you want to. I have no issues. This is a democratic free country. We will not tolerate that nonsense here. Leftism से कोई प्रॉब्लम नहीं, it's a thought process. And चलो मैं एक चीज मैंने ट्विटर पे भी लिखी थी, मैं बोल देता हूँ. If you're 20 and not a communist, there's something wrong with you. But if you're 40 and still a communist, there's something seriously wrong with you. I believe that. Okay, coming towards the end, uh, Harshji, thank you so much. I think I took your comment before. Harini, thank you so much. Uh, why are we struggling with Kaveri jet engine? Man, trying to close the show. This is, you know, jet engines are very, very critical technology. The blades in those engines are made out of an alloy, और उसका जो metallurgy होता है, it's very difficult to get. Only four, five people, uh, four, five countries in the world have that technology. बड़ा difficult होता है करना. So, but we are at it. We will do it. हो जाएगा थोड़े टाइम के बाद. If you want uh, Air Marshal Bedi के साथ, there's a whole one hour explainer. You can go through that for further information. Smeet Merchant, thank you so much for your contribution. Unverified Balakot strikes. Now, row with US. Questions on raw. Balakot strikes. I haven't heard about this. Uh, I'm not sure what you're talking about, brother, but uh, it's a bit of a cryptic clue that you're giving me. Thought Provocator, thank you so much. In fact, Male outrage that stinks of Pakistan. I told you a lot of people switch sides. You're right. Aaron, thank you so much. Seeing you after a while. I'm having extra vibes from my analysis of 2024. Fantastic. Congratulations.
Okay, let's see. Uh, I'm gonna just now take a couple of questions because I've been talking for an hour and 11 minutes and two more shows in the afternoon. So getting a bit tired now. Um, Neem brilliantly said, we have lots of islands. I've traveled to lots of them. Very natural, no facilities and lots of them. But take some dome beach and calming items, hire a boat and other facility. They are beautiful stuff. I've only seen it uh, on on Google. उसमें भी इतना सुंदर दिखता है. It's not funny. So please spend some time and look look at them. Hi, can you discuss racism in South Korea? Yeah, that's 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 an interesting question. Racism is there in South Korea, but not at the time at what you're kind of, uh, you know, at जिस तरह से उसका नैरेटिव बना इतना जबरदस्त नहीं है। Uh, they have an Indian connection by the way. उनका जो एक एक तमिल प्रिंसेस थी जो अपने साथ चार पांच सौ लोग लेके साउथ कोरिया में जाके उसने वहां के किंग के साथ शादी करी थी। Uh, if you see the Korean and Tamil kind of uh, जो conjugation होता है, verbiage होता है, it's pretty similar. There's a lot of similarities in the culture and all that stuff. वो but you know modernity and ये जो leftism brings in that kind of discrimination, अब उसका it's very difficult to kind of uh, you know get away from it. But yeah, the incidents that came out were not very good. There is no question. Bala, thank you for gifting a, a membership to someone. SR, thank you so much for your contribution. The recent leaks show that Anglo X users were making money by uh, sharing racist tweets on Indians, pretending to be Africans or other third world persons for Elon Bucks. Your opinion? I'm sure. See, Elon Musk has done quite a bit, but you know, he's been stupid in a certain amount of areas. ये जो इसने monetization करने की कोशिश करी है, there is no sense to it. It's not, uh, I don't find much of a sense to it in the way that he's done it. उसके अंदर कहीं कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है. You know, uh, he'll have to refix it. And he has to control a little bit. थोड़े से ये जो पागलपंती हो रही है ट्विटर के अंदर, it's become a very free and open pl- platform. I'll give you that. But somewhere down the line, some stuff needs to be done. I'm not very happy with, especially this monetization part of it. I am not monetized, but you know, okay. Um, let's see. Okay, Angry Hanuman, Bangladesh, Maldives, Myanmar, Nepal, and Sri Lanka. It's all about deep state play to counter Bharat at any cost. You're absolutely right. There are these are games that are being played.
against us. When you consider a certain narrative war, one is going to, is going aggressive and get on top of the other. Uh, when you can sustain it, see, narrative wars are built on a certain amount of truth. Without the truth, there is no narrative. Pakistani झूठ बहुत बोलते हैं और बड़े धमाके से झूठ बोलते हैं, but उसके अंदर there is no depth. And that's the problem with the left also. They'll create a narrative. Oh, India is having a genocide. I haven't seen one. Because there's no truth in it. So it falls flat. And that's the problem. Narratives need to be created on a certain sense of, uh, reality. Chintanji, I don't know what your question is. If you type it right now, I will take it, brother. I'm sorry. I just said I'm alone. I, you know, डालिए आप question, I will take it. I'm gonna just now start bringing the show to an end. I don't want it to be too long. वैसे भी बहुत गालियां पड़ती हैं कि आपके शोज बड़े लंबे होते हैं. लाइक्स तो यार एब्सोल्युटली um, इंक्रीज करना ही करना है. There's no question. Even if I'm not aligning with the PM, he's my representative and anything derogatory against him is against me, against my country, and we won't tolerate this. Absolutely, I agree with you. You're free to have your political views, but Bharat के ऊपर कोई उंगली उठाएगा, we all need to stand together after that. There is just no question. You can keep debating your political views आपस में, कोई टेंशन नहीं है उसका. Okay, um, can we maybe do a narrative warfare educational video or something like 101 to create such narratives and shape building? Sure, let me build that up. That's a good question. Good this thing. Uh, SR heard the news that Sheikh Hasina won. Congratulations to her. Loved your analysis on Bangladesh elections. Love your channel, Aadi. Thank you so much, sir. It's an honor doing this. Your thoughts? Okay, last one. Thoughts on the US election? If they reach there, I think the Republicans have a big chance. If they don't, well, it's gonna be a bad, bad year for the Americans. I foresee a little bit of violence, little bit, but that can escalate. उसको थोड़ा सा ध्यान पे रखना पड़ेगा because if they go through that, इनको दो साल लगेंगे अपने आप को ट्रांजिशन करने के लिए and then America will stabilize. Uh, ये जो पूरा लेफ्टिस्ट प्रोपेगेंडा, ये वोकिज्म, ये वो हटाने के लिए it'll take them about two to three years to get it out of their system. जो मेन स्ट्रक्चर गवर्नमेंट का है उसमें से निकालने के लिए इनको टाइम लगेगा. Post that you will find things kind of settling down. On that note, guys, thank you so much.
uh, for joining me, for giving me such support today. मजा ही आ गया दैट आप लोग इतने सारे लोग आए। It's an honor. I will see you tomorrow night, specially with Colonel Ajay Raina, talking about something really really unique. जो चीज मैंने पहले भी बोली थी, those of you who follow mine and his talks, only me and him speak about. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।